सब अच्छों बात करते हैं कोश्चन बार ठटीन के बारे में इजी कोश्चन है अब सब कुछ कर लिया है अपन लोगों ने ना देखो कोई बड़ी बाद नहीं है यह linear है यह quadratic है I think format याद होगा quadratic के उपर आता है bx प्लस c remember quadratic equation ने दो constant आएंगे आएंगे bx प्लस c लेके चलेंगे हम लोगों यह वहां गया और यह वहां गया और यह वहां गया a plus bx plus c 1 minus x now you know the trick यह cancel हो गयो ठीक है अटा देए इसको डारेक्ट रखोन now perfect now देखो अपन शॉर्ट ट्रिक भी लगा देंगे और लॉंग कट भी लगाएंगे अपना जो standard method है now we know that कि x इधर जो x को इसको 1 रखोंगा 1 तो यह वाला part 0 हो जाएगा इधर कुछ नहीं कर सकता मैं बड़ी यहां दूरू कर सकता हूँ कि अगर मैंने 1 रखा now देखो बच्चाओ put x equals to 1 2 यहां आया तो यह पूरा part 0 हो गया सिब बाचा यह तो 1 plus 1 का स्कुर 1 तो 2 हो गया तो a equals to कितना आया बच्चा लो 1 आया क्या यहां तक कोई तक्लिफ किसी को बिंदाज चल चला गाम अपना कोई दिक्कत नहीं है ना देखो ज़रा इसको open करो a plus यह डारेक्ट कर दे है ज़रा सोचो बच्चो ज़रा सोचो डारेक्ट करने तरीका सोचो मैं आपको सीखाता हूँ सीखो तो सही यार क्या है a into x square perfect कोई दिक्कत नहीं है a into x square जब यह से मटला होगा तो b minus b x square और यहां पर x square को coefficient ही नहीं तो 0 x square डिखेंगे तो you know that x square x square कर जाएंगे तो 0 equals to a minus b तो a equals to b तो बोले तो कितना आएगा 1 तो finally b equals to मैं पास कितना आया 1 आया मनलो अपन पूरा मैंट प्लाइब सुनो क्या कह रहा हूं मैं पूरा खोलने से अच्छा है कि we should use our mind अब practice करने का वक्त है तो कर लो practice अभी कौन सी बड़ी बात है ठीक है आप है कई लोग तो मिरे साथ चल रहे है है ना so practice करने का वक्त है डारेक्ट देखो कि कौन-कौन से कॉफिशेंट है जो x स्कौर के कॉफिशेंट है इतना तो आता ही है अब मुझे c भी चाहिए देखो अब दो दरीके ज़रा देखो c x ज़रा देखो constant में क्या क्या आ रहा है अगर मैं c को मतला करता हूँ दियान से देखना अगर मैं c into 1 करता हूँ constant वाला और a into a 1 करता हूँ b में कोई constant आ भी नहीं रहा है तो क्या होगा c plus a constant में मेरे पास क्या पढ़ा है 2 पढ़ा है क्या लोग देख पाएं अरे a into 1 a c into 1 c और तो को b में सब में x आ रहा है तो सिफ constant वाला a plus c ही होगा equals to यह भी constant है a की value कितनी मेरे पास 1 तो c equals to 1 guys देखो short चीज़े जो होती है जो mind वाला game होता है तो छोटा होता है पर mind लगना पड़ता है तो आप सीखो ना कहां बड़ी बात है थोड़ा सा टाइम दो दस मिन दो पांच मिन दो दस मिन दो पंदाइ मिन दो एक बास सीख लोगे ना तो आपके exam में टाइम बचेगा अभी we have so much of time सीखो आया समझा है मझे जरूर बताना comment section में ठीक है आपर perfect चले आगे पर now as we know that 2 upon 1 minus x 1 plus x square को we can write a की value है 1 upon 1 minus x ध्यान देना 1 minus x है वाफ क्या मेरा इशारा समझ गए आप लोग b की value 1 c की value 1 x plus 1 upon 1 plus x square dot dx क्या कुछ लोग मेरा इशारा यहां समझे क्या इस वाले point पर इशारा समझे यह 1 minus x है मालोग x का coefficient minus 1 है ध्यान रखना तो कि अगे कि I can write log minus अगर आप इसको t मानो तो minus 1 minus x को t माना तो minus dx कुछ dt तो एक minus वहां जाएगा तो वो रही है minus यह directly करें कि x का coefficient को आने minus है तो minus आगया आता है नहीं बात और नहीं आता है तो अलग से t मानोट substitution से करें हो जाएगा जड़ा यहां देखें अलग कर दो कोई दिक्कत नहीं है आपते तो नहीं होई शौर चलने अपना आगे जड़ा देखो क्या इस 1 प्लस x स्क्वार हो कैने राइट x स्क्वार प्लस 1 अरे 2 प्लस 3 या 3 प्लस 2 बात तो एक ही न ताकि formula set हो जाएगा वेरा नो देखो minus log इसको भी i1 मानलो बच्चो इसको क्या मानलो i1 बिकोज अभी और यह formula है किसका 10 inverse x प्लस c प्लस c याभी भी आएगा सन माया कैसे हुआ यह सन माया बताता हूँ मैं भी आपको याद करो बच्चो 1 upon x square प्लस a square का formula था 1 upon a 10 inverse x by a plus c जो लोग इस chapter को इस exercise कर रहे हैं और उनको formula याद नहीं है तो guys formula जरूर याद करें बहुत important है जरूरी है देखें आपे यहाद है clear इस पूरे को अपने i मान लिया आदात बढ़ चुकी हमको कोई दिक्कत नहीं है मैं i1 को अलक्से solve कर रहा हूँ now i1 को लो x upon 1 plus x square dot dx हाला कि मैं इसको verbally कर साता था सोचो ना t किसको मान होगे 1 plus x square को तो 2x dot dx ptt let तो इतनी कमांड तो बच्को अब चाहिए इतनी कमांड नहीं हुई ना तो मजा नहीं करने का और सिफ चैप्टर आपने देखा होगा सिफ प्रैक्टिस मांगता है अगे ने हर एक साइब कर में 3 to 4 ताइम्स करेंगे ना तो काम हो जाएगा आइठीं सब लोग eligible है x dx x dx half log t कौन है t कौन है t अपना है 1 plus x square x square plus 1 plus c1 यह i1 है बिंदास चले हम बनागे put in star इसको इस्टार माल लिया main equation यही है put in star कोई इस्टार नही है बिंदास चले हम बनागे so i equals to minus log 1 minus x i1 कितना है half log x square plus 1 plus 10 inverse x plus c क्या सब लोग देख भाए बच्चालो this is your final answer क्या question सबना है easy था कोई major चीद नहीं थी पर छोड़ी बाते हैं जहां पर आपको गलती कर दो न वो major गलती वो यह है यहां पर आप minus लगाना हम भूल जाते हो aptitude बहुत अच्छा बनता है इस chapter से clear? pause the video and nod it on so नहीं बच्चो बात करते हैं question बात 14 के बारे में easy question है कोई बड़ी बात नहीं है by partial equation 3x minus 1 upon x plus 2 का whole square बच्चो linear की power में square है ठीक है आप है? so you know what we have to write a upon x plus 2 plus b upon x plus 2 का whole square I think you all remember this है ना? position नहीं है now we will take lcm lcm will be x plus 2 का whole square here x plus 2 आजाएगा यहापे and b के यहापे आजाएगा कुछ भी नहीं आएगा simple b आएगा कोई दिक्कत नहीं है this both got cancer तो simply cancelled आदो इसको यहाँ से ठीकन आप भी कर सकते हैं कोई दिक्कत की बात नहीं है now simple open कर दीजिए इसको easy है ना उत्तों फाद में short रिक के लगा है अभी अपन ठीक है तो x वाला x से compare होगा कोई दिक्कत नहीं है तो a कितना आया 3 आया 3x equals to a x तो a 3 आया perfect और 2a plus b equals to minus 1 3 रखो यहां पर 3 to 6 इसको ठाके यहां रखा plus b equals to minus 1 तो b आया minus 7 कितना आया minus 7 किया यहां तक फंदा क्लियर so the major task is you have to simply find the value of a and b now a कितना है 3 upon x plus 2 dot d x minus 7 upon x plus 2 का holy square dot d x कोई दिक्कत नहीं है no simple guys 1 upon x plus 2 यह linear है और x coefficient 1 है plus 1 कोई दिक्कत नहीं है minus 7 log मत लगा देना आपर x plus 2 का square है यह बात ध्यान रखना भूल जाते हो तुम लोग है ना तो क्या करेंगे x plus 2 की पावर minus 2 plus 1 अब तो डारेक्ट कर सकते हो ना 1 upon x square x power minus 2 हो जाएगा x power n plus 1 upon n plus 1 वाला फामल लगे यहाँ plus c 3 log x plus 2 अच्छा minus 1 minus minus plus और x plus 2 यह बार minus 1 तो नीचे लिया हो उसका अभी सही 7 upon x plus 2 plus c I think सब लोग इतना तो समझते हैं बाई छोटी मोटी calculation तो I think सब समझते हैं कोई major issue नहीं है power minus 1 आएगा और वो नीचे आएगा x plus 2 clear done perfect pause the video and not it down and I think this is an easy question तो बच्छों बात करते हैं question number 15 के बारे में now easy question है कुछ भी नहीं है no क्या आगे रहा है यहाँ पर x power 4 minus 1 so guys as we know that यहाँ पर लग रहा है मैं दिखा देता हूं कैसे लिखते हैं जिनको थोड़ा दिखा दाता है formula में can I write like this a square plus 1 a plus b a minus पर लग रहा है बच्छों कुल में लाग रहा है ठीक है है यहाँ पर क्या दिख पा रहा है कोई रिशू नहीं है I think सबको आता है यह तो सिफ मैंने ऐसे दिखा दिया वाकी बोर्ड में जरूत नहीं है आपको can you directly raise to this अच्छा दे रहा हो दो quadratic equation आ रहे है there are two quadratic equation so you know b a x plus c b x plus c वाला फंडा लगता है आपको by partial fraction can I say 1 upon x square plus 1 x square minus 1 यहाँ आएगा a x plus c upon x square plus 1 यह भी quadratic equation आप अच्छो तो यहाँ लिख देंगे अपन यहाँ पर b लिखो तकि system जमा रहे प्रापर c x plus d upon x square minus 1 yes or no पहले बताओ यहाँ तर सब लोग satisfied है किसी को तक्लीफ तो नहीं हो रही है बिंदास चलें बनागे किसी के मन में एक सवाल आ रहा होगा sir इसको भी खोलो ना यह भी तो a plus b a minus b को खुल रहा है सही सवाल है और हम खोल सकते हैं इसको लिखो a plus b minus x plus 1 x minus 1 तो कुछ नहीं तीन चीज़ आ जाएगी तो इनके नीचे एक तो हो गया a x plus यह हो गया c upon x plus 1 plus d upon x minus 1 तो 2 constant तो लानी पड़ेंगे यह बतता है होगी तो 2 तो लाना ही है महनत उतनी ही करनी जितनी वैसे खोल करनी तो मैंने directly यहां कर दिया कोई matter नहीं करता है आप चाहोता answer वैसे लाओ बिन्दास चल ठेक हैं आपे ना देखो यह चीज़ आगे आपने पास चालू करते हैं अपन LCM लेते हैं plus b x y minus 1 c x plus d x y plus 1 upon minus 1 ठीक है यह और यह और यह और यह और कट गए कोई दिक्कत नहीं है हटा दो इसको में यहां से भई में पास चाल टाइम सेव होता है अपन सबको टाइम सेव होता है आप भी बोर्ड में डारेकली कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है बच्चा क्या है आपे 1 बच्चा बिन्दास चल कोई इशू नहीं है खोलें इसको बढ़ 1 इकर सूब अच्छा यहां पर शॉट ट्रिक अप्लाइए नहीं कर सकता है बिकोज यहां पर एक्सकोर आ रहा है मैं कुछ भी रखूंगा तो एक तो रख तो सकते हैं अगर में 1 रखूंग तो भी मेरा काम हो जाएगा यसा इशू नहीं है यहां पर ना कर सकते हो इश कर तो सकता होges यहाला पार्ट तो खतम जीरो हो गया बचा क्या X में गया 1 तो C1 प्लस D इदर आ जाएगा 1 प्लस 1 फिर इक्वास टू 1 कोई दिक्काद नहीं हाँ पर किसी को कोई मसला नहीं बिंदार गारी चल रही है यहाँ पर तो C प्लस D यह 2 हो गया, 2 नीचे आया तो C प्लस D इक्वास टू क्या आएगा हाफ, तो एक रिलेशन तो में पास ही आ गया, C प्लस D इक्वास टू हाफ, एक तो आ गया कोई दिक्काद नहीं है, ना बड़ खोलना तो पड़ेगा चॉइस नहीं है में पास है ना, बिना खोले कर सकते हैं क्या करनें, बिना खोले करें सिखो, सिखो बच्चो, सिखो कैसे कर सकते हैं बन्जार देखो ये X इंटू X होगा तो X क्यूब हो जाएगा ये भी X क्यूब हो जाएगा और यहाँ पर X क्यूब हो कोई कॉफिसेंट नहीं है तो 0 X क्यूब इक्वस टू A X क्यूब प्लस C X क्यूब तो X क्यूब से X क्यूब कट है तो A प्लस C इक्वस टू 0 डारेक्ट करना सिखो बच्चो बहुत अच्छा लगेगा आपको आई थिंग कुछ लोगोने प्रैक्टिस करा भी होगा नो देखो इक्वस टूब लगा था प्लस B यहाँ पर कोई तकलिफ किसी को कोई मसला नहीं है अराम चल रहा है यहाँ पर क्लियर ना देखो एक और आदा है ना देखो एक और ला सकता हूँ X वाला जब देखो A X जब माइनस 1 से मटला होगा तो माइनस A X आएगा और C X जब 1 से मटला तो प्लस C X आएगा तो देखे वन मोर रिलेशन देखे वन मोर रिलेशन बच्चो क्या रिलेशन है वो X वाला और इधर कोई भी X वाला नहीं तो 0 X तो माइनस A X और माइनस का प्लस का C X बीना खोले भी अपन गरेए X गया तो 0 X दो माइनस A प्लस C तो A X दो क्या आया C कोई दिक्कत नहीं A X दो क्या आया C आया ना देखो इसको 1 नाम देते हैं इसको 2 नाम देते हैं इसको 3 नाम देते हैं इसको 4 नाम देते हैं कोई दिक्कत तो बच्छो मुझे पहले जरूर बताना comment section में क्या आप कोई direct करना आया इस से आपको time बचेगा सीखो ना बस coefficient देखने कौन सा coefficient तो मैंने पूरा मटबला आना करा सिर्फ देख लिया किस को किस से मटबला करे रहे कौन सा x को कोफिशन कौन सा है x cube का कोफिशन कौन सा है पस simply उदर से knowledge लेके अपने काम कर दिया सीखो मैंने कई वीडियो कई दूत्री कोश में मैंने सिखाया यह पंडा now by 2 and 4 2 and 4 जब a equals to c है तो यहाँ पर रख दो तो a c के जगे a लिखो equals 0 2 a equals to 0 तो a equals to कितना आया 0 आया बच्चा लोग minus 2 मत कर देना कुछ लोग कर देते हैं आपर तो a equals 0 आया तो भाई साब a equals c है तो c भी तुमारा क्या हो जाएगा 0 अच्छा ठीक है भाई c भी 0 हो गया तो जब यहाँ देखो यहाँ देखो by 1 c plus d equals to half है और c अगर 0 है तो d कितना आया half क्या है यहाँ तक clear कोई मस्वला नहीं अराम से काम चल रहा है पॉफिट बच्चो now by 3 1 equals to minus b plus d देख रहे हैं आप लोग 1 equals to minus b plus half कोई दिक्कत नहीं है shifting कर रहे हैं minus b को वहाँ बेज़े हैं 1 को इदर बेज़े हैं तो b equals to half minus 1 बोले तो minus का half क्या कोई तकलीफ किसी बच्चो यहाँ पर आराम से काम हो गया अच्छा सर a और c 0 d और b 1 half और 1 minus half ठीक है आसकते हैं 0 आसकते हैं कोई इशू नहीं है चले हैं अपना आगे now अपने बात करते हैं 1 upon x square plus 1 इदर यहाँ देखें बच्चो अच्छा अब x plus b है a कितना है द्यान से देखना a कितना है 0 0 into x 0 b बचा तो b की value कितनी है आपने पास minus half तो minus half upon x square minus 1 dot dx क्या कोई तकलिफ plus 1 क्या कोई तकलिफ आराम से c x plus d देखो c कितना है 0 0 into x 0 हो गया b बचा b कितना है half half 1 upon x square minus 1 dot dx clear बिंदास कर दे integrate अच्छा अरे जरा मुझे बताओ बच्चो ये formula किसके लगने वाला है पहले मुझे बताओ 1 upon x square plus a square dot dx इसका formula है किसका है तेरे पहले खुद सोचो ना 1 upon a tan inverse x by a plus c अगला देखो 1 upon x square minus a square dot dx ये किसका है पहले खुद सोचो मैं आपको 2-3 second दे रहा हूँ सोचो सोच लिया किसका है 1 upon 2 log x minus a a माने boy तो नुकसान करते हैं तो x minus a upon x plus a plus c अब जिन लोगोंने formula imagine कर लिया वो बहुत सही खेल रहे है सही खेल जाएंगे और शान्दा ये फार्मला जो सोच लेता ना मज़ा जाता है चलो आगे चलो और नहीं यादे तो कर लो ना यादी तो करना है चलो minus half अच्छा 1 upon 2 है एक इतना है आगे बच्छा 1 can you imagine तो 1 upon 2 into 1 log x minus 1 upon x plus 1 plus c so your final answer is minus half 10 inverse plus 1 upon 4 10 inverse x minus 1 upon x plus 1 plus c यहाँ तक फंडा क्लियर एक काम करो न c1 ले लो क्यों सर क्यों और क्योंकि न यहाँ पे कसी आया था न तो वहाँ पे कुछ c1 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 c2 कुछ भी ले लो k ले लो p ले लो your इच्छा your wish guys clear but इस पूरे कोश्व में तुमें सीखाना था वो यही सीखाना था कि मैं डारेक्टली कैसे किया फिर भी कुछ बच्व को तकलिफ आती है तो पूरा ओपन करें पूरा मर्मला करें फिर कॉफिशन कंपेर करें अपने सीखा है अच्छे से कोई दिक्कत नहीं है तो वो कर सकते हैं बजी चीच सीखो अगर एक कुछ आया वो वीडियो देखने तो कुछ सीखो ड़न, क्लियर, पॉज़ वीडियो और नॉट इटाउ जो बात करते हैं कोईशन में 16 के बारे में काफी important कोईशन है आप कोईशन 16 देखना और कोईशन में 20 देखना दोनों एक category कोईशन है मैं भी सब clear दराता हूँ कैसे करना है यह एक pattern है इसको यह लिखें आप एक टाइप यह ऐसी question नहीं कि कोईब भी आके कर लेगा नहीं, ऐसा नहीं यह question के बारे में यह pattern देखना है इस question में क्या होता है मिशा जब भी आपको question मिले for example मैं example गिना रहा हूँ note करना, NCRT के पर note करना जड़ा देखना बच्चो type क्या है यहाँ पर जब भी question मिले for example 1 upon x square बाहर अंदर मिले x power 4 plus 1 यह मेरा question number 20 था देख रहो मुख्य अंदर कोई question देखो 1 upon x, x ही power 20 ले लो plus 1 ले लो तो भी ठीक है कोई और ले लो जो भी लेना चाहो 1 upon 1 upon अपन लेते हैं x, x power कोई भी ले लो आप क्या बोलो 50 ले ले 50 ले लो कोई दिक्कत दिये plus 1 so guys पहले familiar हो जाओ familiar क्या यह type देख रहे हो क्या इस से match कर रहा है n है ना n की जए कोई भी number आ सकता है कोई भी number 1, 2, 3, 4 कोई भी natural number या ना कोई भी natural number जहां तक funda clear या कोई भी funda clear अच्छा अब करना क्या है सर इसमें करना क्या है बच्चों इसमें होगा कि multiply and divide by x की power ध्यान से देखना x की power n-1 सर यह याद रठना पड़ेगा हाँ यह याद रठना पड़ेगा मलब अगर यह कोईशन है तो x की power n है तो x power n-1 एक value से कम मलब x power 4 है तो मुझे x power cube से cube से multiply and divide करना पड़ेगा यहाँ पर 20 है तो x power 19 से मुझे multiply and divide करना पड़ेगा यहाँ पर x power 49 से multiply and divide करना पड़ेगा क्या आप बात सबको समझ में आ रही है यहाँ पर it's a type, it's a category, आखों में बसा लो इसको बसा लो इसको बच्चो एक दम ना imagination proper level बे ले जाओ इसको I think funda clear होगा, कोई दिक्कत नहीं है it's a type, it's not an easy question कि चलो कर लेते हैं, ऐसा नहीं होता है पता होना चीक कैसे करना है, ठीक है याद हो गया, मैं इतनी भहस करी, इतनी बात करी आपसे I hope so याद हो गया होगा, हो गया, चलो now, अब x e power n-1 से multiply किया dot dx कोई दिक्कत, बिंदास चल रहे हैं आपना आगे जड़ा देखो, x power n-1 यह और यह कितना हो गया x power n, x power n plus 1 dot dx, क्या यहां तक बंडा क्लियर, कोई issue, कोई मसला नहीं है, आराम से, now let x की power n को अपन T मानेंगे, क्या बोला मैं x की power n को अपन T मानेंगे, क्लियर कोई दिक्कत नहीं है सारे question जो आएंगे न, important 16, 17, 18, 19, 20 शांदार, भैतरीन T माना, तो क्या होगा, सबको पता है, differentiate करेंगे dt x power n minus 1 dot dx equals to dt upon n, now it's a strategy, it's a trick, it's a part of this question, कि आपको ऐसा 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 करना है, तभी आपको वैसा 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 answer मिलेगा, so x power n को मैंने T माना, differentiate किया, so you know the differentiation of x power n, n x power n minus 1, ठीक है, basic formula n को नीचे भेजा मैंने, now see, ये जो चीज है और ये जो चीज है गायाब होगी, कोई दिक्कत नहीं है चले आपना आगे, now चलो, या तक कोई दिक्कत नहीं, अराम सले, so 1 upon n क्या आया x की power n आ गया इसको अपने T माना इसको अपने T माना, T plus 1 ठीक है ठीक है, ये T plus 1 हो गया कोई दिक्कत नहीं है, इदा लिदेंगे dt dt by n ठीक है अराम से, अब देखो T की form में आ गया, क्या आपको partial fraction जैसे दिख रहा है factors की रूप में दिख रहा है by partial fraction ध्यान से ध्यान से, ये तो constant है इसको अटाओ, बाद में सोचिंगे इसके बारह में, 1 upon T T plus 1 को लिखा A upon T plus B upon T plus 1 यहां तक क्लिए LCM लिया T, T plus 1 यहां तक भी क्लिए ये और ये और ये और ये तो गया कड़ गया, कोई दिखकात नहीं है हड़ा दूसको में ताकि टाइम से होगा अपना Now कैसे भी कर लो है, शॉर्ट टेक लगा दो, जैसे लगाने लगा दो Put P equals to minus 1 रखा तो ये 0 हो गया 1 equals to ये 0 हो गया, तो B, T बचा, यहाँ पर T का कोई भी नहीं है अच्छा, T की पाउर, minus 1 रखना, यहाँ पर minus 1 आया, तो B equals to आया, minus 1 क्या है, यहाँ तक 1 डख लिया, अराम से चीज़ चल रही है Now, T को रखो, 0 T को रखा, ताकि ये चीज़, 0 हो जाएगी तो 1 equals to A, 0 plus 1 1, A into 1 A equals to कितना है, 1 आया So, A और B की value, अगबास आगे है Now Now इदा, ध्यान से, ध्यान से, 1 upon N ये रहा फिर थोड़ा सा समझ रहे हो, चीज़ों को समझना है, चोड़ अच्छे से, ठीक है 1 upon N ये रहा A upon T B upon T plus 1 क्या आप लोग तीज़े समझ रहे है कोई दिखकत तो नहीं है, अरे ये 1 upon N को छोड़ोंगा तो ना भूलेंगे तो ना इसको अपन, इसको ले जाएंगे, साथ भी ले जाएंगे तो ये 1 upon N ये रहा इसकी जगे है ये चीज़ आगई, clear एक चीज ध्यान रखना एक छोटी सी बात ध्यान रखना अच्छा, अभी clear चलेंगे अपना आगे So, 1 upon N तो ये रहा जो कि दोनों से मढ़वला होगा ये बावित्ताई है, अरे इस से भी मढ़वला होगा और अंदर भी मढ़वला होगा एक ये value कितनी है यहां लिखू मैं कन्फिज जाते हो ना सुम लोग 1 upon N B T plus 1 dot D T यहां तर clear So, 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 so A की value है 1 1 upon N 1 upon T dot D T plus 1 upon N B कितना है minus 1, minus 1 तो plus minus minus T plus 1 dot D T कोई दा क्लीफ नहीं है simple D T की form में चल रहा है सब कुछ T की form में तो log T log T plus 1 plus C यहां तर फंडा clear कोई दिख करती है एक ची देखो 1 upon N 1 upon N कॉमान आ रहा है log प्लस C कोई दिखकत कोई दिखकत नहीं log M minus log N log M upon N T कौन है T कौन है X power N है अपना ठीक है आपे तो 1 upon N log X की power N upon X की power N plus 1 plus C सब्सक्राइब दिखकत सब्सक्राइब दिखकत इसको दुबारा दिखना इस question को back करें वापस आ गया ही है major चीज किससे में इंड़ा करना है जो भी X power N है उससे एक कम पावर एक कम ठीक है फिस सिम्बल X power N को T मानना यह जो methodology step जो है यह आपको आनी चीए यह याद रहना चीए कर आप फिस सिम्बल प्रोसेस ठीक है आपके बैस इस वन अपन इनको साथ में ले जाना मत भूलना clear guys done हपन question 20 वर करेंगे बिंदास done question 17 बहुत important so pause the video and note it all